StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
एंथ्रोपोलॉजी में कुछ खास है। पिछले सात से आठ सालों का आप ट्रेंड उठा के देखते हो, रिसेंट जितने भी आपको ऑल इंडिया रैंक्स देखने को मिलते हैं one two three five seven and so on, उसमें आपको एक हाई फ्रीक्वेंसी के साथ एंथ्रोपोलॉजी को एज ऑप्शनल चूज किए हुए एस्पिरेंट्स का नंबर देखने को मिल जाता है। जाहिर सी बात है कुछ इसमें खास होगा, इसीलिए आपको इस हाई फ्रीक्वेंसी के साथ इसका सक्सेस रेट जो है इतने इनॉर्मस अमाउंट के साथ देखने को मिल रहा है। तो इसकी इसी खासियत को बनाने के पीछे इसके फोर फाउंडर्स का एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा होगा, इंपॉर्टेंट रोल रहा होगा। आज हम लोग एक ऐसे ही इसके फोर फाउंडर की बात करने जा रहे हैं जिसे कोलोकियल टर्म या फिर मॉडर्न एंथ्रोपोलॉजी की हिस्ट्री में father of ethnology, father of anthropology, father of modern anthropology और भी कई फादर के जो टर्म्स हैं इनके साथ एसोसिएट किए गए। नमस्कार, मैं उत्कर्ष सिंह एंथ्रोपोलॉजी की इस सीरीज में जहां हम थिंकर्स और थॉट्स की बात कर रहे हैं, आज बात करने वाला हूं edward burnett tylor की, जिन्हें फादर ऑफ मॉडर्न एंथ्रोपोलॉजी भी कहा जाता है। हम देखेंगे पहले कि जब भी हम इस स्कूल ऑफ थॉट को पढ़ रहे होते हैं, आपको पता है e.b tylor के साथ एक इवोल्यूशन का जो स्कूल है, स्केमा है, उनके साथ लगातार तौर से जुड़ा हुआ है। हम देखेंगे आज के लेक्चर में कि हम किसी भी स्कूल को इरिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि हम इवोल्यूशन को देख रहे हैं या फिर डिफ्यूजन को देख रहे हैं, फंक्शनलिज्म, स्ट्रक्चरलिज्म या फिर आप कह सकते हो पोस्ट मॉडर्निज्म या फिर कॉग्निटिव थ्योरीज को, किसी भी स्कूल ऑफ थॉट को देखो आप, किसी भी थ्योरी को देखो, उसको डिस्कस करने का एक जनरल पैटर्न होगा, वो भी हम इनिशियल वे में, इनिशियल स्लाइड्स में उसको भी डिस्कस करेंगे कि क्या हमारी अप्रोच होनी चाहिए। उसके साथ साथ जो हमारा मेजर स्ट्रेस रहेगा, जो हमारा आज का क्रक्स है, वो है edward burnett tylor के ऊपर। इनका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है एंथ्रोपोलॉजी की तरफ, इन्होंने क्या क्या थ्योरीज दी, क्या क्या बातें कही, अलग अलग चीज़ों पे इनकी क्या एक तरीके से रोल रहा एंथ्रोपोलॉजी के डेवलपमेंट में। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम देखते हैं सबसे पहले कि अप्रोचेस की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि एंथ्रोपोलॉजी के स्कूल ऑफ थॉट्स को जब आप एड्रेस कर रहे होते हो तो उसका एक बेसिक पैराडाइम है, एक तरीके से आप कह सकते हो जो एक कोई स्टैंडर्ड नमूना है जिसके बेसिस पे आप किसी भी स्कूल को एक तरीके से डिकोड करोगे या फिर उसके आंसर राइटिंग की भी जो आपकी अप्रोच होगी वो भी आप इसी फैशन में रखते हो। यहाँ पे वो सारी के सारी पॉइंट वॉइस फैशन में दिए हुए हैं। अगर आप चाहो तो थोड़े समय के लिए स्क्रीन को पॉज करके, वीडियो को पॉज करके भी इसका या तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, या तो बाद में आफ्टर the video आप इसको कहीं नोट कर सकते हो। सबसे पहले अगर फॉर एग्जांपल कोई भी स्कूल यहाँ पे स्कूल ऑफ थॉट आपसे दिया हुआ है, है ना, अभी हम इवोल्यूशन पे या फिर tylor पे सीधे नहीं जंप कर रहे हैं, उनको देखने से पहले, उनके कंट्रीब्यूशन, उनके रोल को देखने से पहले, उनकी इवोल्यूशन की थ्योरी को देखने से पहले, वो मैरिज पे क्या कहते हैं, सोसाइटीज पे क्या कहते हैं और वो किस तरीके से अलग अलग कल्चर्स का इवोल्यूशन बताते हैं, उसको जानने से पहले हम एक जनरल पैराडाइम देख रहे हैं जिसमें आप किसी भी स्कूल ऑफ थॉट को, किसी भी थ्योरी को एंथ्रोपोलॉजी के अंदर में बांधते या फिर समेटते हो, है ना। तो इवोल्यूशन यहाँ पे हो गया, इवोल्यूशन को छोड़ के भी कई सारे आपके स्कूल ऑफ थॉट्स है, फंक्शनलिज्म है, हम सब पे नहीं जा रहे हैं, या फिर स्ट्रक्चर, या जितने मेन है उसका हमने नाम लिख लिया। कोई भी स्कूल को आप जब एड्रेस कर रहे होगे तो इस ब्रॉड आउटलाइन के अंदर में आप रखोगे। सबसे पहला आपका होगा कि आप उस स्कूल के बारे में बताओ।
है ना। ब्रीफली एक शॉर्ट फॉर्म में, बहुत ही एक नैरो सेंस के अंदर में आपको बताना होता है कि उस स्कूल ऑफ थॉट का जिस्ट क्या है, यहाँ पे वो कहना क्या चाह रहा है, या फिर उसका एक central feature of that school या दैट थॉट क्या है। इवोल्यूशन की बात करते हो तो इवोल्यूशन भी अपने आप में दो स्टेजेस में बटा हुआ है, दो थ्योरीज हैं। एक आपको क्लासिकल स्कूल दिखता है इसके अंदर में और एक आपको नियो इवोल्यूशनरी दिखता है। इवन क्लासिकल के अंदर में भी आपके तीन स्कूल ऑफ थॉट्स आ जाते हैं जो कि इवोल्यूशनरी ट्रेंड से या फिर इवोल्यूशनरी थॉट के साथ एक सिंक्रोनस वे में चल रहे हैं, जिसके अंदर में आपका यूनिलीनियर आ जाता है, मल्टीलीनियर आ जाता है एंड आपका यूनिवर्सल आ जाता है, जूलियन स्टीवर्ट का जो क्लासिफिकेशन उन्होंने दिया हुआ था। नेक्स्ट आप फंक्शनलिज्म की भी बात करते हो तो इसी तरीके से सबका ब्रेकडाउन होता है, अलग अलग लोग अलग अलग बात कहते हैं, तो हम बताते हैं बेसिकली कि वो थॉट है क्या, जैसे इवोल्यूशन कहना क्या चाहता है, है ना। अगर आप फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे क्लासिकल के अंदर में यूनिलीनियर को उठा लेते हैं, जो कि हमारे आज के लेक्चर से आ, के साथ जाएगा, क्योंकि जो tylor का स्कूल ऑफ थॉट है वो uni unilinear school of thought कहा जाता है। तो यहाँ पे आप देखते हो कि tylor क्या कह रहे हैं, कोई भी प्रोसेस होगी वो एक सिंगल डायरेक्शन में, एक सिंगल लाइन में, यूनी सिंगल लीनियर एक लाइन में वो प्रोसेस जा रही है फ्रॉम ए टू बी और फर्दर ऑन टू सी और एंड सो ऑन, ठीक है, इस तरीके से वो जाएगी। इसमें पीछे आने का कोई सेंस नहीं है और कोई मल्टीपल डायरेक्शन नहीं है, एक ही सिंगल लाइन में एक तरह से फैशन में वो निकलती जा रही है। तो ये उसका एक तरीके से आप क्रक्स या जिस्ट बोलते हो कि इवोल्यूशन की मल्टीपल स्टेजेस को एक सिंगल लाइन में बताता है through the concept of various concept जो हम बाद में डिस्कस करेंगे, जिसमें सर्वाइवल्स हो गया, साइकिक यूनिटी आपकी हो गई, ऐसे कई सारी चीज़ों को यूज करके, ऐसे कई सारे मॉडल्स को, टूल्स को यूज करके वो अपनी थ्योरी को बता रहे होते हैं। फंक्शनलिज्म हमें बताती है किसी भी चीज़ को अगर हम करते हैं, कोई भी आपका कल्चर है, कल्चर की कोई एलिमेंट है, कोई ट्रेट्स है, कल्चरल पैटर्न है, हर चीज़ की एग्जिस्टेंस के पीछे एक कोई ना कोई रीज़न होता है, उसका कोई ना कोई एक फंक्शन होता है, ये फंक्शनलिज्म कहता है। तो these are the narrow sense, एक तरीके से समरी जिसको आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट में ब्रीफ आउटलाइन की तरफ पे वहां पे देना होता है अपने आंसर के शुरुआत में, अगर आपसे तो उस स्कूल ऑफ थॉट या फिर उस थ्योरी के बारे में पूछा गया हो तो। नेक्स्ट चीज जो आप एड्रेस करते हो इसके अंदर वो है कि भैया किसी ने तो ये दिया होगा, ये थॉट है, हमने बात किया इवोल्यूशनरी स्कूल है, ठीक है, फंक्शनलिज्म का एक स्कूल है, एक थ्योरी, एक थॉट है, स्ट्रक्चरलिज्म है, और भी इससे ज्यादा चार से पांच और थ्योरीज आपको पढ़नी होती है सिलेबस में जब आप थॉट्स को पढ़ रहे हो। हर के अंदर अलग अलग ब्लॉक्स हैं, अलग अलग सब ग्रुप्स हैं, और उनको देने वाला या उनके साथ कोई ना कोई एक स्कॉलर या फिर एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट एसोसिएटेड होगा हमेशा। तो आप इस सेकंड पॉइंट के अंदर में उस स्कॉलर के बारे में उसको मेंशन करते हो और उसके बारे में एक ब्रीफ आउटलाइन खींचते हो। वहां पे आप थ्योरी या फिर स्कूल के बारे में आप बता रहे थे एक ब्रीफ आउटलाइन स्ट्रेस करके, यहाँ पे सेम चीज आप कर रहे हो लेकिन वो स्कॉलर या फिर एंथ्रोपोलॉजिस्ट के बारे में डिटेलिंग होगी, एक बहुत ही ल्यूसिड, एक बहुत ही short short but sweet manner में, ठीक है। तो जो भी थिंकर होगा उसके बारे में एक्स वाई जी आप यहाँ पे मेंशन कर दोगे।
नेक्स्ट आप कहते हो कि अलग अलग जो भी उनका यहाँ पे थर्ड स्टेप जो होता है, ये इसको आप समझ सकते हो, यहाँ पे रेफरेंस लिखा हुआ है ना, रेफरेंसिंग। किसी को आप आ, किसी कोट करते हो या फिर किसी की बात कहते हो तो यही कहते हो ना कि फलाने व्यक्ति ने ये कहा हुआ था, इस पर्सन ने ये कहा हुआ था, अकॉर्डिंग टू हिम ये हुआ। अगर न्यूटन की लॉज की बात करते हो तो according to the second law of Newton ये था, या फिर किसी और की भी बात करते हो, आप एक तरीके से रेफरेंस करते हो लाइफ में किसी की भी बात को। अगर आपने खुद नहीं कही वो बात, किसी और की बात अगर आप बताना चाहते हो, सेकेंड पर्सन, थर्ड पर्सन, कोई भी दूसरा इंसान, तीसरा इंसान हो, तो आप बताते हो कि उसने ये ये कहा था, इस सिनेरियो में कहा था, इस इस जगह पे ऐसा कहा था, है ना। सेम चीज यहाँ पे भी है, आप बता रहे हो कौन सा स्कूल ऑफ थॉट है, वो स्कूल ऑफ थॉट क्या कहता है, वो किसने दिया हुआ है, फिर उसके ऑथर के बारे में बताते हो, उसके स्कॉलर के बारे में बताते हो। तीसरी चीज होती है उसने कब और कहाँ पे ये चीज कही हुई है, वो आपको बतानी होती है। तो वो सेम चीज है यहाँ पे रेफरेंसिंग के फॉर्म में आ जाती है। हो सकता है उसने न्यूज आर्टिकल में कही हो, किसी पेपर में आपको बोला हो, किसी इंटरव्यू में कहा हो, अगर लेमन टर्म की बात करते हो। लेकिन मोस्ट ऑफ द थ्योरीज जो होती है वो कहाँ पे आपको देखने को मिलती है, रिसर्च पेपर में, पब्लिश्ड फॉर्म में आपको देखने को मिलती है। तो वो या तो रिसर्च पेपर के अंदर में आपको देखने को मिलेगी, या तो हो सकता है इंसान ने खुद की कोई बुक पब्लिश की हो। फॉर एग्जाम्पल tylor ने तीन से चार, फोर मेजर बुक्स उनकी जो थी वो पब्लिश हुई थी, ठीक है। उसके अंदर में उनकी जो मोस्ट सेलिब्रेटेड बुक जिसको एक क्लासिक के तौर पे माना जाता है वो है उनकी 1871 में पब्लिश हुई प्रिमिटिव कल्चर, जिनके अंदर उन्होंने पूरा एनिमिज्म का जो स्कूल है, एनिमिज्म का जो थॉट है वो उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, और भी कई सारी बातें की, एक साइंटिफिक डेफिनेशन ऑफ कल्चर भी वहां पे उन्होंने एक सबमिशन दिया हुआ है। तो आप बताते हो, अगर आप कहो कि first scientific definition was of culture was given by E B Tylor, तो आप बताओगे कि it was given in the book called Primitive Culture in the year 1871। तो ये क्या हुई, आप एड्रेस बता रहे हो उस थॉट का या फिर उस इंफॉर्मेशन का कि मैंने कहां से उठाई है। तो थर्ड स्टेप पे वो जरूरी होता है कि आप रेफरेंसिंग दो कि किसी पेपर में पब्लिश था, उनके किसी ऑथर के वर्क में था, उस किसी एक तरीके से कह सकते हो न्यूज़पेपर, न्यूज आर्टिकल में था, या फिर और कोई सोर्स था उस इंफॉर्मेशन का। Then you are telling the address of that information. Next work आ जाता है। कई बार अर्ली फेज में आप देखते हो एंथ्रोपोलॉजी की जो चीजें चल रही होती हैं वो क्या होती है, वो आपको देखने को मिलता है कि बातें हो रही हैं, ठीक है, और उन बातों का जो बेसिस होता है वो कंपैरेटिव एनालिसिस होता है। इंसान खुद जाके कहीं नहीं देख रहा है। फॉर एग्जाम्पल आपको मैं कहता हूं कि आप जाके देखो कि इंडिया में सबसे अधिक आ, सबसे ज्यादा टूरिज्म का एक इन्फ्लक्स कहाँ पे है, फिर किस साइट पे आपको देखने को मिलता है। वो कुतुब मीनार है, वो ताजमहल है, यूनेस्को की कोई हेरिटेज साइट है, या फिर कोई और आपको मुगल आर्किटेक्चर या कोई दूसरा आर्किटेक्चर देखने को मिलता है। किसकी बात हो रही है, आप किसको बताओगे कि नंबर वन पे कौन है जो सबसे अधिक इन्फ्लक्स देखता है टूरिज्म का। तो जाहिर सी बात है आप डाटास को उठाओगे, है ना, स्टैट्स को उठाओगे, अलग अलग गवर्नमेंट की साइट जो है, इन सारे बात जो आपकी हो रही होंगी, इन सारी चीजों को आप वहां पर डिस्कस कर रहे होते हो। लेकिन आप खुद जाके वहां पे नहीं काउंट कर रहे हो, किसी साइट पे किसी प्लेस पे जा करके आप खुद उस बात को नहीं देख रहे होते हो कि ये हाँ किस तरीके से ये बात को कहाँ पे कहा गया है, या फिर मैं कहाँ पे जाके देख रहा हूँ कि ताजमहल में आज फॉर एग्जाम्पल 50 लोग आए हैं, कुतुब मीनार पे मैंने देखा 40 लोग आए हैं, या फिर किसी थर्ड साइट पे मैं गया तो वहाँ पे सिर्फ 20 लोग आए हैं।
आप कहीं ना कहीं से बात को ले रहे हो। तो similarly earlier phase of anthropology में क्या होता था, एंथ्रोपोलॉजिस्ट क्या करते थे कि वो लोगों को भेजते थे, वो खुद जाके नहीं देख रहे होते थे। लेटर फेज में क्या हुआ, एक नया ट्रेडिशन आया जिसमें क्या देखते हैं हमको ये देखने को मिलता है कि लोग खुद जाके फील्ड वर्क कर रहे हैं। फील्ड वर्क का क्या मतलब होता है एंथ्रोपोलॉजी के अंदर एक बहुत ही जिस्ट वाला, बहुत ही एक क्रक्स वाला सेंट्रल पॉइंट है, फोकल पॉइंट है कि एंथ्रोपोलॉजिस्ट फील्ड पे जाके जिस कम्युनिटी के बारे में बात कर रहे होते हैं, जिस कल्चर के बारे में बात कर रहे होते हैं, उस कल्चर के बीच में जाके वो देख रहे होते हैं कि हाँ क्या हो रहा है और किस तरीके से हो रहा है। तो यही चीज़ होती है, इसको हम फील्ड वर्क कहते हैं। तो आप जब भी आपने पब्लिकेशन भी बता दिया, अगर वो बुक में नहीं कही या फिर अगर वो उन्होंने बुक में भी बात कही है पर उसका बेसिस जो है वो फील्ड वर्क है, तो आप बताते हो। फॉर एग्जाम्पल मैलिनोस्की ने फंक्शनल स्कूल के साथ एसोसिएटेड है मैलिनोस्की, ब्रोनिस्लाव मैलिनोस्की, ठीक है। इन्होंने ट्रोबियंड आइलैंड पे, हम टीआई लिख रहे हैं शॉर्ट में, यहाँ पे अपना वर्क किया हुआ था। अगर आप किसी और इंसान की बात करते हो, फॉर एग्जांपल इवांस प्रिचर्ड ने, उन्होंने नुअर्स के बीच में जाके अफ्रीका में काम किया हुआ था। तो ये उनका फील्ड एरिया या फिर एरिया ऑफ स्टडी है, फील्ड वर्क उन्होंने कहाँ पे किया हुआ है, किस सोसाइटी में, किस कल्चर के बीच में, किस एरिया, किस रीजन, किस ज्योग्राफी में जाके किया हुआ है। तो वो भी आप बताते हो एक बहुत ही शॉर्ट वे में कि हाँ this work was done, this field work was conducted by such so and so anthropologist और so and so scholar in the year X Y Z at this place, ठीक है। वो आप बता रहे होते हो कि एरिया क्या था वहां की या फिर फील्ड वर्क किस जगह पे किया हुआ है। तो छोटी छोटी इंफॉर्मेशन है, जब आंसर आपका एग्जामिन किया जाता है, इवेल्युएट किया जाता है, तो पता चलता है कि आप आ, कितने सारे ब्लॉक्स में बहुत ही सिंक्रोनस वे में, एक स्ट्रक्चर्ड वे में आप हर एक एग्जाम्पल को फैक्ट वाइज, बिना किस्से कहानियां बताए हुए कि हाँ भैया ये था वो था, आप कहीं नहीं जा रहे हो, आप हर चीज फैक्ट पे लाइन वाइज एक पैटर्न में दे रहे हो, तो सामने वाले को भी लगता है, इवेल्युएटर को भी लगता है कि हाँ you know about the topic, आपको पता है उसके बारे में क्या हो रहा है। नेक्स्ट, उस इंसान ने जब ये फील्ड वर्क किया होगा, है ना, तो उसने कुछ टूल्स को you, use किया होगा। किस लिए? डाटा गैदर करने के लिए, इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करने के लिए। वो टूल कैसे भी हो सकता है। अगर मुझसे मुझे आपसे कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं आपसे इंटरव्यू ले सकता हूँ, भैया बैठो यहाँ पे, कुछ कुछ क्वेश्चन है, या तो मैं पेपर पे दे दूंगा आपसे या फिर वन टू वन पूछूंगा आपसे, question one, question two and so on, इस तरीके से। या फिर हो सकता है अगर मुझे आपकी एंसेस्ट्री के बारे में जानना हो, है ना, आपकी लीनेज के बारे में जानना हो, तो मैं आपसे कहूँगा एक जीनियोलॉजी, जिसको आप हिंदी में आपने टर्म सुना होगा वंशावली जिसको कहते हैं, वंशावली। मैं आपसे कहूँगा कि आप मुझे बताओ, मैं एक ए फोर शीट ले लूंगा, उस पर बनाऊंगा, या फिर बड़ा सा चार्ट पेपर ले लूंगा, उस पर मैं बनाऊंगा कि आप आपके ऊपर के कौन थे, आप, आप उनके ऊपर के एंसेस्टर्स कौन थे, आप लाइन वाइज बताते जाओ जहां तक आपको पता हो। तो इसको आप कह सकते हो एक जीनियोलॉजी का स्ट्रक्चर या फिर वंशावली का पैटर्न। या फिर हो सकता है कि मैं आप ये दोनों चीज़ ना करूं, मैं एक तरीके से ऑब्जर्व करूं, आप अपनी चीज़ों को कर रहे हो और मैं दूर खड़ा होकर आपके थोड़ी डिस्टेंस पे बिना आपको इंटरफेयर इंटरप्ट किए हुए मैं आपको ऑब्जर्व कर रहा हूं, उस बेसिस पे मैं इंफॉर्मेशन को गैदर कर सकता हूं। या फिर हो सकता है मैं लाइफ हिस्ट्रीज और केस स्टडीज का मेथड अपनाऊं कि मैं एक तरीके से कंपैरेटिव एनालिसिस करूं, केस स्टडीज करूं, लाइफ हिस्ट्रीज जो पूरी है उसको मैं कंस्ट्रक्ट करूं और उस बेसिस पे इंफॉर्मेशन या फिर अपने कंक्लूजन पे अराइव करूं। तो ये अलग अलग मेथड है, इन्हीं को टूल्स कहते हैं, टूल्स ऑफ डाटा कलेक्शन। तो आप वहां पे ये भी बता सकते हो कि यूजिंग दिस, कोई भी टूल्स जो होता है वो किस तरीके से उन्होंने अप्लाई किया होगा। फॉर एग्जाम्पल एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट है कल्चर एंड पर्सनैलिटी स्कूल में मार्गरेट मीड, इनका बहुत ज़्यादा एक तरीके से रोल है एथनोग्राफिक फिल्म्स के ऊपर और एथनोग्राफिक फिल्मोग्राफी वीडियोग्राफी के ऊपर। ये सिर्फ बारीकी से कल्चर को देख के इन्फॉर्मेशन नोट नहीं करती थी, उसकी फिल्मिंग भी करती थी। तो आप जब भी बता रहे हो इनकी थ्योरी को तो उन्होंने आप एक्सप्लेन कर सकते हो, आप बता सकते हो कि इस इस वीडियो में जब उन्होंने एथनोग्राफिक पिक्चर्स ली उसमें ये डाटा को उन्होंने रिकॉर्ड किया हुआ, या फिर कोई केस स्टडी किसी ने यूज़ की है तो आप उस केस स्टडी को अपने आंसर में डिस्कस कर सकते हो कि हाँ अगर आप टर्नर की बात करते हो या गीट्स की बात करते हो तो उन्होंने बाली में जा करके उन्होंने कॉक फाइट का ट्रेडिशन हो रहा था उसको वहाँ पे एनालाइज किया और उससे इस इस इंटरप्रिटेशन पे वो अराइव किए। तो इस तरीके की इन्फॉर्मेशन को आप बता सकते हो। जो केस स्टडी उन्होंने यूज़ की उसको आप मेंशन कर सकते हो शॉर्ट में। जो अगर कोई जीनियोलॉजी या फिर कोई दूसरा मेथड ऑफ ऑब्जर्वेशन उन्होंने यूज़ किया आप उसको एक शॉर्ट वे में बता सकते हो कि हाँ उन्होंने ये किया यूज़ और इसके इस इसके थ्रू वो इस कंक्लूजन पे आए। नेक्स्ट स्टेप जो होता है आप बताते हो कि उस स्कूल का, उस थॉट का, उस थ्योरी का या फिर उस एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने जो बात कही है उसका क्या सिग्निफिकेंस है, क्या रेलिवेंस है, उसकी यूटिलिटी क्या है, वो आप इस स्टेज पे या फिर इस स्टेप पे बता रहे होते हो। फॉर एग्जाम्पल इवोल्यूशन का जो स्कूल है वो आपको व्हाट बताता है, है ना, अलग अलग स्टेजेस पे आप इवॉल्व किए, है ना, अगर जैसे कहाँ से कहाँ पहुंचे तो वो व्हाट का एड्रेस कर रहा होता है। सिमिलरली फंक्शनलिज्म जो है वो आपको बता रहा होता है वाई के बारे में। अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट जो है वो अलग अलग चीज़ों को, अलग अलग ट्रेंड्स को एक्सप्लेन कर रहे होते हैं। तो आप बताते हो कि पहले तो आप लेमन टर्म में ये बताओगे कि उसका सिग्निफिकेंस क्या है, उसने एक्सप्लेन किया इवोल्यूशनरी स्टेजेस को या उसने किसी कल्चर या किसी कल्चरल ट्रेट के पीछे के रीजंस को एस्टेब्लिश किया, उसको डिकोड किया। बाकी भी उसके कई सारे एक तरीके से एक सिग्निफिकेंस हो सकता है जिस स्टडी के कारण, that depends upon the particular work. यहाँ पे आप जनरलाइज करके नहीं बोल सकते हो, अलग अलग वर्क का अलग अलग नेचर होता है और हर वर्क से आप किसी न किसी कंक्लूजन पे डिराइव करते हो। फॉर एग्जाम्पल सोशियोलॉजी में भी आप पढ़ते हो एम एन श्रीनिवास की थ्योरी है, योगेंद्र सिंह की थ्योरी है, उसको पढ़ने समझने के बाद आप सोसाइटी के किसी न किसी स्ट्रक्चर, सोसाइटी के किसी फॉर्म को समझने में और ज़्यादा सक्षम हो जाते हो और ज़्यादा इनेबल्ड हो जाते हो। तो आप यहाँ पे सिग्निफिकेंस में वो सारी बातें करते हो। नेक्स्ट, हर एक चीज़ के पीछे कोई भी चीज़ आप जानते हो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होती है, हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं होगी तो उसमें एक लैक्यूने होगा, एक गैप होगा और आपको उस गैप को as a criticism, constructive criticism के तौर पे आपको एड्रेस करना होगा कि हाँ ये सब कुछ तो सही था, उन्होंने बहुत कुछ किया, बहुत मेहनत से काम किया एक्स वाई जी, पर उसमें ये कमी रह गई है ना, इस स्टेप पे वो लैक कर गए। हो सकता है वो बायस्ड हो या फिर उनका जो कोई मेथड हो, जो टूल्स वो यूज कर रहे हो वो परफेक्ट ना रहा हो। आप क्रिटिसिज्म में वो सारी बातें करते हो and finally you end the topic और the answer with a beautiful and balanced conclusion, कि आप उसको कंक्लूड करो कि हाँ ऐसा ऐसा हुआ, आ, इसका ये रेपरकशंस था या इम्प्लीकेशंस थे, इससे हमको ये ये चीज़ें मिली, ये ये सुधार हो सकते थे। एक बातें करके आप उसको कंक्लूड करोगे शॉर्ट में। जिस तरीके से आपने इंट्रो एक नैरो शॉर्ट एंड स्वीट लिखा, उस तरीके से आपका कंक्लूजन भी बहुत ही वेल बैलेंस्ड और ब्यूटीफुल होना चाहिए। तो ये रह गई अप्रोचेस की बात। अब हम सीधे डायरेक्ट कूद पड़ते हैं किसके ऊपर, जो हमारा आज का टॉपिक है E B Tylor.
E.B tylor की आप बात करते हो तो इनका जो बर्थ हुआ होता है इंटरेस्टिंगली गांधी जयंती के दिन हुआ होता है, ऑल्दो गांधी जी उसके प्रोबेबली 37 या 35 इयर्स बाद हुए होंगे। ये सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1832 को आपको इनका बर्थ देखने को मिल रहा है एंड अराउंड 80-85 ईयर्स की एज इनकी एज होती है। Mid of the second first world war इनकी डेथ हो जाती है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होने से जस्ट थोड़े एक साल या दो साल पहले 1917 में इनकी डेथ हो जाती है, आपको देखने को मिल रहा है। इनको अलग अलग नामों से कोट किया गया है और ये एक जनरल फ्रेम नहीं है, अलग अलग जैसे आप मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल बी आर अंबेडकर का या महात्मा गांधी का जो सिग्निफिकेंस है आपके लिए एज एन इंडियन ज़्यादा होगा, या फिर बोस का जो सिग्निफिकेंस है आपके लिए ज़्यादा होगा, नेहरू का जो सिग्निफिकेंस आपके लिए ज़्यादा होगा। पर ज़रूरी नहीं है कि बाकी जो दूसरे देश हैं, दूसरे मुल्क हैं, ऑफकोर्स उनका जो एक नेशनलिज्म की पूरी की पूरी वेव थी, उनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो इंडिया की तरफ था। बाकी लोग भी उनकी ग्रेटनेस को एक तरीके से एक्सेप्ट कर सकते हैं, मान सकते हैं, पर वो उस बात को वहाँ पे वो नहीं करेंगे, वो उस बात को एक तरीके से जज नहीं कर रहे होंगे या उसको किसी भी तरह से आप बताएंगे नहीं कि क्या उनका कंट्रीब्यूशन रहा है। ये सेम चीज आपको देखने को नहीं मिलती है जब आप दूसरे सोसाइटी या दूसरे कल्चर के किसी भी पर्सन, किसी भी स्कॉलर की बात को कोट कर रहे होते हो। तो that means that the culture is deciding the greatness या फिर सिग्निफिकेंस ऑफ अ पर्सन। इसीलिए आपको देखने को मिलेगा अलग अलग जगह पे इनकी अलग अलग रेफरेंसिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। कहीं पे उनको फादर ऑफ मॉडर्न एंथ्रोपोलॉजी कहा जाता है, तो कुछ नेशन जो होते हैं वो ब्रिटिश है तो हो सकता है उनको अपने नेशन वाले कह दे कि वो फादर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी है, ऑल्दो दूसरे नेशन वाले या दूसरे लोग जो हैं वो कोई और टैग देंगे, वो किसी और को बताएंगे कि हाँ आ, कोई और है फादर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी। कोई कोई उनको फादर ऑफ कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी भी आपको देखने को मिलता है, कहीं रेफरेंसेस मिल जाएगी कहता है। कई लोग उनको कंपैरेटिव एथनोलॉजी का जो उनका मेथड जिसको वो यूज करते थे, जिसके लिए एक तरीके से उनका एक कंट्रीब्यूशन के तौर पर भी देख लो और उसी के बेसिस पर उनका क्रिटिसिज्म भी होता है, तो कई लोग उनको फादर ऑफ कंपैरेटिव एथनोलॉजी कहते हैं। एथनोलॉजी में बेसिकली होता क्या है, आप अलग अलग कल्चर्स को पढ़ते हो और फिर उसको कंपैरेटिव स्टडी करते हो, है ना। अगर मुझे एग्जाम्पल अफ्रीका के ट्रेडिशन या अफ्रीका के किसी कल्चर को पढ़ना है, उसको मैं पढ़ के फिर एक इंडियन ट्रेडिशन या इंडियन एशियन कल्चर को पढ़ूंगा और फिर दोनों को एक तरीके से मैं कंपैरेटिव एनालिसिस करूंगा। जो रिलीजियस स्टडीज आपको देखने को मिलता है कंपैरेटिव वे में, उसका एग्जांपल ले सकते हो। किसी दो ट्राइब के बीच में आप किसी कंक्लूजन पर अराइव कर रहे हो दोनों को पढ़ के, तो वो भी आप कह सकते हो कि कंपैरेटिव एनालिसिस की बात होती है। नेक्स्ट इनके वर्क्स पे आ जाते हैं। इनको डिस्कस करने के लिए अलग अलग जगहों पे अलग अलग लोग अलग अलग डिजाइन या फिर अलग अलग स्केमास को यूज करते हैं। पर I think जो सबसे बेस्ट तरीका होता है इंसान को पढ़ने या समझने का जब आप एकेडमिक फॉर्म में बात कर रहे हो, तो वो है कि उस इंसान के वर्क्स के थ्रू। इंसान का काम जो है उसकी बातों से ज़्यादा बोलता है, उसकी लाइफ हिस्ट्री और उसके खुद के स्टेटमेंट या दूसरों ने उसके बारे में क्या कहा है उससे ज़्यादा तवज्जो इस बात की है कि इंसान का काम क्या बोलता है। तो हम सीधे इनके काम से देखते हैं कि इन्होंने काम के थ्रू क्या क्या बातें कही हैं, क्या क्या बातें समझाई हैं। तो इनकी फोर मेजर बुक्स हैं, फोर मेजर पब्लिकेशन है, उसके बेसिस पे हम इनके वर्क्स को डिकोड करने वाले हैं, जिसमें से सबसे पहला जो वर्क है उसको आप क्या कहते हो, एनाहुआक द फर्स्ट बुक इनकी है, जिसको दूसरे टर्म में आप अगर आसान भाषा में कहना है, इस पे तो प्रोनाउंसिएशन के लिए भी आपको अलग अलग लोग अलग अलग प्रोनाउंसिएशन के साथ इसको बोलते हैं। कुछ लोग एना हुआक बोलते हैं, कुछ लोग एना हुआक बोलते हैं, लेकिन आपको अगर सिंपल टर्म में बोलना है तो इसको दूसरा भी इसका नाम था जिसको बोलते थे मैक्सिको मैक्सिकन। मैक्सिको मैक्सिकन की जब इन्होंने स्टडी की तो कंपैरेटिव वे में की, और उसके बाद 1861 में इस बुक को इन्होंने पब्लिश किया। इस बुक की खासियत क्या थी कि इस बुक में इन्होंने कंक्लूड किया कि जो कल्चर ऑफ मैक्सिको है वो अलग अलग स्टेजेस से गुजरा है, है ना, develop from primitive to civilized stage. तो वो स्टेजेस क्या है, सबसे पहले प्रिमिटिव रहा होगा और प्रिमिटिव से वो प्रोग्रेस कर करके ग्रेजुअली अलग अलग स्टेजेस से गुजरा, मोर डेवलप्ड होता गया और फाइनली वो सिविलाइज स्टेज पे पहुंच गया। तो ये इन्होंने मैक्सिको की स्टडी, मैक्सिको की जो सोसाइटी है या मैक्सिको का जो कल्चर है उसको पढ़ने, उसको समझने के बाद इस कंक्लूजन के ऊपर वो आए। इस वर्क को करते समय इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन्होंने क्या किया था, सर्वाइवल का जो कॉन्सेप्ट है उसको यूज किया था। अब आप पूछोगे सर्वाइवल का कॉन्सेप्ट क्या है। एक्चुअली सर्वाइवल का जो कॉन्सेप्ट है उस पर डिबेट है कि एक्चुअली वो ओरिजिनली है किसका। उस पर दो और इनके ही स्कूल के, यानी कि ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं और वो दोनों भी इवोल्यूशनरी स्कूल के अंदर में आते हैं, जिनका नाम है मेन। जब हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे under the unit anthropological theories with the UPSC optional live classes, तो हम मेन और मैकलेनन को भी पढ़ेंगे। मे बी हम लोग इस सीरीज में भी, यूट्यूब की सीरीज में भी उनके बारे में पढ़ें, लेकिन till then, till the time we decide to continue with all those anthropologist, हम शॉर्ट में बता सकते हैं कि मेन और मैकलेनन जिन्होंने मैरिज के ऊपर जिनका बहुत सारा वर्क है, बहुत सारा कॉन्ट्रीब्यूशन है, इवोल्यूशनरी स्कीमा के अंदर ही में उन्होंने प्रेजेंट किया है, वो भी इनके साथ साथ सर्वाइवल की बात करते हैं, उन्होंने भी बहुत ल्यूसिड और बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल दिए हैं सर्वाइवल के कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए। और सेम चीज़ tylor भी करते हैं। इससे पहले भी जो वर्ल्ड है उसको एक तरीके से कुछ लोगों ने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, तो इट्स ऑलवेज डिबेटेड कि किसने पहले दिया होगा किसने बाद में दिया होगा। अलग अलग कंक्लूजन पर लोग अराइव करते हैं और अलग अलग बातों को कहते हैं कि हाँ इन्होंने पहले दिया होगा, इनका एग्जाम्पल पहले आया था, इन्होंने ज़्यादा अच्छा सूटेबल एग्जाम्पल दिया है, इनका जो एक्सप्लेनेशन है वो मोर सूटेबल है विद द एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। तो उस चीज़ को छोड़ते हुए हम सीधे सर्वाइवल पे आ जाते हैं। आसान भाषा में बोले सर्वाइवल तो ये पास्ट के रेमिनेंट्स होते हैं। पास्ट में कोई चीज होती है उसके आप कह सकते हो अवशेष, अगर हिंदी में बोलो तो अवशेष को बोल सकते हो आप। रेमिनेंट्स के तौर पे कोई चीज जो पास्ट की होती है वो कल्चरल एंटिटी हो सकती है, नॉन कल्चरल एंटिटी हो सकती है, मटेरियल एंटिटी हो सकती है, नॉन मटेरियल एंटिटी हो सकती है। उसका रेमिनेंट अगर आपको अभी उसकी झलकियां, उसका अस्तित्व जिसको आप बोलो हिंदी में, वो अगर आपको अभी देखने को मिल रहा है प्रेजेंट टाइम में, तो आप उसको सर्वाइवल के तौर पर कह सकते हो। अगर उसका यूज खत्म हो गया हो उसके बाद भी वो लगातार तौर से चले आ रहे हैं। हमारी कई सारी प्रैक्टिसेस हैं, है ना, हमारे कई सारे ऐसे वर्ड्स को हम बोलते हैं, ऐसे रिचुअल्स को परफॉर्म करते हैं जो एक समय पे मे बी उसकी कोई यूटिलिटी रही हो, पर अब उसकी वो यूटिलिटी जा चुकी है, फिर भी हम क्यों उसको एक हमारी आदत में बैठ गया जनरेशन वाइज। कई चीज़ आप देखते हो, आपको कहा जाता है कि नहीं नहीं नेल्स को इस डे में मत काटो, हेयर को इस डे पे वॉश मत करो, ये किसी भी स्क्रिप्चर या किसी ट्रेडिशन में नहीं लिखा हुआ, पर हम कभी इसके रेशनल के पीछे नहीं आते। आपने कभी पूछा नहीं होगा, या फिर जिनसे आपने सीखा है अपने एल्डर जनरेशन से, उन्होंने अपने एल्डर से नहीं पूछा होगा। आपको बताया गया, आपके पास आपका एक ब्लाइंड ट्रस्ट है और आपने माना कि हाँ ठीक है मैं भी नहीं करूंगा, और आप इसी तरह कल्चर के स्ट्रेट को आगे पास करते जाते हो। तो मे बी किसी पॉइंट ऑफ टाइम में उसकी कोई वजह रही हो, पर उसकी आज के डेट में, आज के सेंस में कोई यूटिलिटी नहीं है। किसी आप मेजर स्क्रिप्चर्स के अंदर जाते हो तो आपको ऐसा नहीं देखने को मिलता है कि नहीं नेल्स इस दिन डेज पे मत काटो, यहाँ पे आप वॉश मत करो, आप हेयर मत वॉश करो या कोई भी ऐसी चीज़, लेकिन फिर भी आपको ट्रेडिशन वाइज में देखने को मिल रहा है। सिमिलरली अगर आप स्नीज करते हो, आपको छींक आती है तो कोई बोलता है, आप वेस्टर्न कल्चर में देखो, यूरोपियन कल्चर में देखो, गॉड ब्लेस यू. तो आ, पहले के प्रिमिटिव आप कह सकते हो प्रिमिटिव यूरोपियन समाज में या प्रिमिटिव वेस्टर्न कल्चर के अंदर एक ये प्रथा थी, एक ऐसा बिलीफ था कि when you are trying to sneeze actually your spirit is trying to escape, और स्पिरिट अगर बाहर आ गई, स्पिरिट एस्केप कर ली तो आप डेड हो जाओगे, जाहिर सी बात है, आत्मा निकल गई तो आप तो मृत हो जाओगे। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको एनकाउंटर करने के लिए एक तरीके से बोला जाता था कि गॉड ब्लेस यू. वो चीज़ जाहिर सी बात उस समय उसका उन लोग ने ये रेशनल सोचा होगा, पर आज के डेट में उसका वो रेशनल नहीं है। आज हम लोग को पता है कि ये स्पिरिट निकलना नहीं होता है, स्नीजिंग एक प्रोसेस, एक बायोलॉजिकल या फिर फिनोमेना है, वो आपकी बॉडी में हो रहा है, सबको होता है, उससे आपके आत्मा निकलना है, आपके डेड होने का कोई चांसेस नहीं है। फिर भी when somebody is sneezing we tend to speak God bless you या फिर ब्लेस यू करके हम उसको बोलते हैं। अभी कोई यूटिलिटी नहीं है, कोई रेशनल नहीं है, बिल्कुल ही रेशनल प्रैक्टिस है, पर चलती आ रही है, इसी को आप सर्वाइवल बोलोगे। इनसे ज़्यादा बढ़िया एग्जाम्पल मेन और मैकलेनन ने दिया हुआ है। आप देखते हो मॉक फाइट्स, अलग अलग ट्राइब्स में जाते हो आप, ट्राइबल्स के बीच में, इंडियन ट्राइब्स की बात करो तो अलग अलग सिस्टम ऑफ मेटिंग होता है, है ना। मेटिंग बाय कैप्चर होता है, यानी कि आप उठा ले आओ, ब्राइड को उठा के पकड़ के ले आओ, किडनैप करने जैसी चीज़ होती है। मेटिंग आप देख सकते हो बाय एक तरीके से सिलेक्शन ऑफ मेट जो होता है, उसमें एक दूसरा प्रोसेस होता है प्रोबेशन का। ट्रायल होता है कि आप थोड़े समय तक ट्रायल, जैसे लिविंग का सिस्टम उस तरीके से होता है कि आप थोड़े समय रह के देखो, अगर दोनों में बात बनती है, अगर सूटेबल है दोनों तो आप कंटिन्यू कर सकते हो। ब्राइड वेल्थ होता है कि लड़की वालों को आप पैसे देते हो और फिर उसके बाद वहां से जो डॉटर होती है वो उसको फादर की परमिशन के साथ ले आते हो। ऐसे ही बहुत सारे वेज ऑफ मेटिंग, बहुत सारे वेज ऑफ अक्वायरिंग मेट्स हैं जिसके थ्रू आप सेलेक्ट करते हो या फिर आप अपनी मेट जो होता है, जो पार्टनर होता है, उसको आप लेके आते हो अपने साथ। ऐसी ही सेंट्रल इंडिया की कुछ ट्राइब्स में आपको देखने को मिलता है आ, कि उनके बीच में एक मॉक फाइट का कॉन्सेप्ट है। यानी क्या करते हैं वो लोग, आपस में लड़ाई करते हैं, वो लड़ाई असली नहीं होती है, वो एक तरीके से जैसे एक्टिंग में होता है, एक्शन डायरेक्टर आपको बोलता है कि आप एक्ट करो इस वे में, इस फैशन में, उसी तरीके से वो मॉक चल रही है, हवा में सब लड़ाई कर रहे हैं, हाथ पैर इधर उधर जा रहे हैं, स्वॉर्ड्स भी हैं तो वो ब्लंट एंड के साथ है, उतनी शार्प नहीं है, और लड़ाई कर रहे हैं। उसका कोई फंक्शन नहीं है, पर वो एज अ रिचुअल रिमेनेंट रह गया, ठीक है। वो पुराना कोई ट्रेडिशन था, पुराना यूज था, वो अब नहीं है उसका यूज, पर कल्चर का पार्ट बन के वो जो प्रोसेस है, वो जो रिचुअल है, वो आदत के तौर पे रह गया है और लोग उसको उसी तरीके से करते आए, उसको किसी ने हटाने की कोशिश नहीं की। पास्ट में क्या था कि due to the scarcity of women, scarcity नहीं बोलोगे आप, एक बायोलॉजिकल टर्म हो जाता है या फिर खाने से रिलेटेड हो जाता है, आप कह सकते हो कि नंबर ऑफ जो गर्ल्स आपको देखने को मिलता, मिलता था ना, वो बहुत लो था। क्यों? क्योंकि फीमेल इन्फेंटिसाइड प्रैक्टिस होता था। फीमेल इन्फेंटिसाइड यानी कि बच्चियां जो होती थी उनको मार दिया जाता था। अब बच्चियों को मारने के पीछे भी उसके पहले एक रीजन था कि सोसाइटी में जो सरप्लस था, सरप्लस इकोनॉमी आई नहीं थी, है ना, या फिर कोई ड्रॉट आया, कुछ इस तरह की कंडीशन आई जिसकी वजह से खाने की कमी हो गई, रिसोर्सेज की कमी हो गई। तो जाहिर सी बात है समझा जाता था कि जो मैन है वो हंटिंग करके या कुछ करके किसी तरीके से ले आएगा। तो man was considered to be more having functional value. उसका वो जिंदा रहेगा तो प्रोटेक्ट भी करेगा, हंट भी करेगा, गेम को शिकार करेगा, खाना ले आएगा, रिसोर्सेज लाएगा। तो मैन के बहुत सारे फंक्शन है। और उस समय फीमेल का उतना वो कोई रोल नहीं देखा जाता था इकोनॉमिक एस्पेक्ट में। तो दैट्स वाई अगर बेटा और बेटी दोनों होते थे तो they tend to save the boy, save the जो मैन रहेगा उसको बचाएंगे कि उसके कई सारे रोल हैं अलग अलग फ्रंट पे, इकोनॉमिक वे में उसकी इंपॉर्टेंस है वो ज़्यादा है। फीमेल को जानते थे कि इसका कोई काम नहीं रहेगा और हो सकता है कि ये रिसोर्सेज जो उसको साथ में डिप्लीट भी करेगी, ये प्रिमिटिव मैन की सोच थी, तो वो उसको मार देते थे। मार देंगे तो फिर क्या होगा, फीमेल इन्फेंटिसाइड है, फीमेल इन्फेंटिसाइड है तो क्या हुआ, नंबर ऑफ गर्ल्स लो है, नंबर ऑफ गर्ल्स लो है तो क्या होगा कि बॉयज के पास या फिर मेन के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी टू मेट नहीं होगी, यानी कि लड़कियां सिर्फ या तीन या चार रह गए और लड़के पूरे के पूरे दस हैं, तो जाहिर सी बात है पर हेड आप इक्वल बेसिस पे रीडिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर सकते हो, और अगर ऐसा नहीं कर पाओगे तो जाहिर सी बात है कॉन्फ्लिक्ट होगा, जो जीतेगा उसको मिलेगा पार्टनर, जो नहीं, जो हारेगा उसको पार्टनर नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ों के कारण आपको वो प्रैक्टिस देखने को मिलती थी कि फाइट जेन्युइनली होती थी उस टाइम पे, लेकिन अब वो सिस्टम नहीं रहा है, अब वो सारी प्रैक्टिसेस नहीं रही है उन ट्राइब्स के बीच में। नंबर जो है इक्वल अपॉर्चुनिटी है सबके पास, रिसोर्सेज है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी वो आदतन तौर पे वो प्रैक्टिस रह गई है उनकी सोसाइटी में या उनके कल्चर में, जिसको वो कंटिन्यू करते आ रहे हैं। <clears throat> तो ये रही बात आपकी सर्वाइवल की। यहाँ पे जो मैंने बात बोली उसकी डेफिनेशन भी दी है, कल्चरल, मटेरियल और नॉन मटेरियल। जरूरी नहीं कि सिर्फ मटेरियल, जैसे हम रिचुअल की बात कर रहे हैं तो वो कोई मटेरियल नहीं है, वो नॉन मटेरियल चीज है। तो these are the cultural, material और non material remnant of the past that persisted by the force of habit. किस तरीके से ये रह रहे हैं? By the force of habit. आदतन तौर पे वो एक तरीके से लाजमी हो गए हैं लोगों के बीच में या कम्युनिटी के बीच में, कल्चर का पार्ट बन के। और इसको आप देख रहे हो कि अपनी यूटिलिटी उसको भी खो चुके हैं, अब उसका कोई मकसद नहीं है, उसको परफॉर्म करने का कोई वजह नहीं है, जो उसका फंक्शन था वो अब जरूरी नहीं रहा है, वो खत्म हो चुका है, लेकिन फिर भी क्योंकि आदतन वो चला आ रहा है तो आप कंटिन्यू करते रह रहे हो और वो कल्चर का पार्ट बन जाता है। आपको खुद अगर आप इसको एज एक्टिविटी सोच के देखो, सिर्फ थ्योरी मत सोच के देखो, अपने अराउंड कई सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आप करते होगे डेली लाइफ में। मैंने नेल्स कटिंग या हेयर की बात की, उस वॉश करने की बात की, ऐसी कई सारी चीज़ें होंगी जिसको आप सोच के देखो और फिर उसका लॉजिक निकालो कि एक्चुअली कहाँ पे मेंशन है। अगर किसी ने आपको बोला है तो आप पता करने की कोशिश करो कि ये कहाँ से आया, इसका रेशनल क्या है। इंटरेस्टिंग अगर आपको मिल जाता है उसका रेशनल, कहीं स्क्रिप्चर में मेंशन है, तो भी एटलीस्ट आपकी नॉलेज इंक्रीज हुई कि हाँ ये यहाँ पे है, और नहीं हुआ तो आपको एटलीस्ट एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से, एंथ्रोपोलॉजी की मदद से एक ये भी पता चल गया कि क्या चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए, लेकिन आप वो कर रहे हो क्यों, due to force of habit. तो एक एक्सरसाइज के तौर पर इसको आप देख सकते हो।
<coughs> यहाँ पे अब है सर्वाइवल, क्या काम है उसका फंक्शन का, सर्वाइवल होता क्या है वो तो देख लिया, इसका काम क्या है, ये एक प्रूफ की तरह काम करते हैं पास्ट रिकंस्ट्रक्शन में। आपको पता चलता है कि पहले कोई चीज थी और अब नहीं है। जैसे हमें सर्वाइवल ऑफ मॉक फाइटिंग से क्या पता चला कि फीमेल इन्फेंटिसाइड प्रैक्टिस होता रहा होगा किसी पास्ट सोसाइटी या पास्ट कम्युनिटी के बीच में, तो इसी से हमको ये पास्ट रिकंस्ट्रक्शन का फिनोमेना आप देख पा रहे हो। So that's why it is very useful as a concept. यहाँ पे हमने बताया हुआ है कि मेन और मैकलेनन, जो यहाँ पे दोनों नाम लिखे हैं, Main and McLennan gave the example of covert and mock fight, ठीक है। लास्ट स्लाइड में ये जो आपकी पूरी की पूरी पीपीटी है, ये जो प्रेजेंटेशन है, इसको मैं शेयर कर दूंगा on the Instagram channel, Instagram page and the Telegram channel also. वो वहाँ पे मैं मेंशन कर दूंगा। पहली स्लाइड में शायद मेंशन नहीं है, लास्ट स्लाइड में मैं मेंशन कर दूंगा। On the Telegram you can find these PPTs on a channel called Anthropology Deciphered. Anthropology Deciphered करके चैनल है जिसपे I am planning to upload all this content for free without any extra charges, और आप उसको एक्सेस कर सकते हो, आप हेल्प ले सकते हो अगर आपको कोई चीज़ सूटेबल या यूजफुल लगती है तो, for your preparation purposes. And you can also connect with me on the Instagram on the ID the Sapiens Vault, the Sapiens Vault. I will write this again on the end of the slide. अभी हम नेक्स्ट पे चलते हैं, इनका दूसरी बुक जो है, दूसरा वर्क जो है उसमें देख लेते हैं जो मेन बात इन्होंने कही हुई है। दूसरा जो बुक है इनकी सेकंड बुक, नाम थोड़ा लंबा है, आपको याद करने में भी हो सकता है थोड़ी दिक्कत हो। बुक का नाम है researches into the early history of mankind and the development of civilization, which was published in the year, same year जब आप देख रहे हो कि शास्त्री आपके प्राइम मिनिस्टर ने एक साल बाद नेहरू की डेथ के एटीन हंड्रेड, सॉरी उससे सौ साल पहले एक्चुअली एटीन हंड्रेड सिक्सटी फाइव की ये बात है। वो सारा काम जो शास्त्री और नेहरू वाला है वो इसके सौ साल बाद आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस बुक में इन्होंने क्या ओपाइन किया कि जो कल्चर है वो प्रोग्रेसिव, एक प्रोग्रेशन के वे में गया है, ठीक है, डीजनरेट नहीं हुआ है, पीछे की तौर पे नहीं आया है, वो आगे बढ़ता रहा है। और आगे किस फैशन में बढ़ा है, सेवेजरी, यहाँ पे हम सेवेजरी, बार्बरिज्म और लास्ट में सिविलाइजेशन आपका आता है, जो कि प्रेजेंट स्टेज है आपकी, है ना। सेवेजरी में देख रहे हो तो आप हंटर्स, फूड गैदरर्स आपको देखने को मिलेंगे, बहुत कोई टूल टेक्निक्स नहीं है, बहुत ही इंसान एक तरीके से जंगली चीज़ों करता है, लॉजिक नहीं है, रेशनल नहीं है। आ, और दूसरा बार्बरिज्म का स्टेज आता है, थोड़ा डेवलप हो जाता है, मॉडर्न इकोनॉमिक मीन्स को अप्लाई करने लगता है, फूड प्रोडक्शन पे आ जाता है, पेस्टोलिज्म पे आ, आ जाता है, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल पे आ जाता है। लास्ट स्टेज जो कहते हो सिविलाइजेशन की स्टेट है, वो सिविलाइजेशन की स्टेट को किस तरीके से उन्होंने कैटेगराइज किया कि उसमें दो फीचर हैं, आप देखते हो कि आपका राइटिंग जो है वो आपकी शुरू हो जाती है, मॉडर्न टूल टेक्निक्स आपके आ जाते हैं, मशीनरीज आ जाती हैं आपकी, और राइटिंग इनेबल हो जाती है कि रिटर्न हिस्ट्री जो हिस्टोरिक पीरियड है वो आप देखते हो कि शुरू हो जाता है। तो ये सिविलाइजेशन का कैरेक्टरिस्टिक है। तो इन्होंने कहा कि जो कल्चर है वो अलग अलग स्टेजेस से गुजरे हैं। ये तीन वो स्टेजेस हैं और सारे के सारे कल्चर इन्हीं तीन स्टेजेस से गुजरे हैं, irrespective of the fact they were connected together और नॉट। हो सकता है अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में कोई वो नहीं है, ज्योग्राफिकल एक तरीके से जुड़ाव नहीं है, पर दोनों इन तीनों स्टेजेस से गुजरे हैं और उसके पीछे का इन्होंने वजह क्या बताया, that was psychic unity of mankind. Psychic unity of mankind को for those aspirants who are listening the lecture in the Hindi, वो अगर समझना चाहें तो उसको आप कह सकते हो मनोस्थिति की एकता के तौर पे इनका uh, उद्विकास हुआ या फिर इवोल्यूशन आपको देखने को मिलता है। और वो क्या एक्सप्लेन कर रहे हैं ये भी खुद, खुद इनका कॉन्सेप्ट नहीं था, लाइक सर्वाइवल्स ये किसी और का कॉन्सेप्ट को यूज कर रहे हैं। यहाँ अगेन ये किसी दूसरे एंथ्रोपोलॉजिस्ट या फिर आप कह सकते हो एक जर्मन एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, ए बेस्टियन, एडोल्फ बेस्टियन करके थे, जर्मन जर्मन एथनोलॉजिस्ट थे, उनका कॉन्सेप्ट था ये साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, उसको यूज करते हैं। अब इसको एक्सप्लेन करते हैं कि साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड क्या है। अलग अलग कल्चर जो आपस में कनेक्टेड नहीं है, जियोग्राफिकली डिस्टेंट है, जिनके बीच में कोई कॉन्टेक्ट नहीं है, कोई डिफ्यूजन नहीं है, उसके बाद भी अगर वो सिमिलर स्टेजेस से गुजर रहे हैं, सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक दिखा रहे हैं, सिमिलर ट्रेंड्स को, सिमिलर ट्रेट्स को प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि वो एक साइकिक यूनिटी, मनोस्थिति के लेवल पे, दिमाग के तौर पे, कॉग्निशन के लेवल पे उनके बीच में एक यूनिटी रही होगी और उन सबका दिमाग उसी स्टेज से गुजरा होगा, इसीलिए उन लोगों ने आ, ऐसे एक सेम एक्शन अपनाए होंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो एडोल्फ बेस्टियन जो जर्मन एथनोलॉजिस्ट थे उनका कॉन्सेप्ट था जिसको यूज करते हैं ये। और यहाँ पे बात भी वही कह रहे हैं कि ये सिमिलैरिटीज इन कल्चर ट्रेट्स देखने को मिलती है which was due to the psychic unity of mankind, PUM जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड। और डिफ्यूजन के तौर पे नहीं था, डिफ्यूजन मतलब आप एक जगह से दूसरे जगह पे जाते हो तो कल्चरल कॉन्टेक्ट हो गया ना। अगर आ, आ, आप बात करते हो कोई मिडल ईस्ट में कम्युनिटी है, वो आपके यहाँ आती है, मुगल्स के आप एग्जांपल ले सकते हो, मुगल का जो क्विजीन है, जायका जो मुगलई खाना है आप कहते हो, मुगलई डिजाइन्स जो है, मुगलई आर्किटेक्चर है, मुगल यहाँ पे आए तो उनकी वो सारी चीजें यहाँ पे भी आने लगी। अरेबिक और पर्शियन लैंग्वेज का इन्फ्लुएंस भी आपको देखने को मिला। तो ये क्यों है, डिफ्यूजन हुआ। डिफ्यूजन मतलब क्या, कल्चरल कॉन्टेक्ट हुआ। पर ये कह रहे हैं कि बिना कल्चरल कॉन्टेक्ट के अगर सेम स्टेजेस से गुजर रही है, सेम कैरेक्टरिस्टिक्स शेयर कर रही है, तो वो क्यों होगा, साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, क्योंकि इंसान एक कॉग्निशन के लेवल पे सेम उससे गुजरा हुआ है, सेम स्टेज से आपको देखता है कि वो प्रोग्रेस कर रहा है। <clears throat> नेक्स्ट आप कह सकते हो ये सिमिलैरिटी कैसी है बिना कॉन्टेक्ट के, जो हमने अभी बताया। एग्जाम्पल इसका देते हुए बताते हैं वो कि आप अबॉरिजिनल ट्राइबल्स को देखोगे ऑस्ट्रेलिया में और आप देखते हो जाके अगर अफ्रीका की कई सारी ट्राइब्स को, उन दोनों के बीच में आपको बॉडी पे स्कारिंग करने का, बॉडी पे मार्क्स बनाते हैं, कट्स करते हैं, इस तरह की चीज़ों करते हैं, माथे पे कट्स करते हैं, ये चीज़ आपको दोनों के बीच में फ्रीक्वेंटली देखने को मिलेगी जो कॉमन है दोनों के बीच में, जबकि दोनों के बीच में ऑस्ट्रेलियंस और अफ्रीकन कम्युनिटीज के बीच में कोई कल्चरल कॉन्टेक्ट नहीं था उस समय पे, फिर भी ये चीज़ देखने को मिली है। That is why, that is due to the psychic unity of the mankind. Next आप बात करते हो जो सर्कमसिजन का प्रोसेस होता है वो देखते हो आप ज्यूज के बीच में भी है, ठीक है, अरेबिक जो पॉपुलेशन उनके बीच में भी है, कई सारे और कम्युनिटीज जो है उनके बीच में भी है बिना किसी कल्चरल कॉन्टैक्ट। तो ये सारी चीजें हो पा रही हैं क्यों, साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड के कारण, कि इंसान ज़िहानी तौर पे कॉग्निशन के लेवल पे आपस में कनेक्टेड है, यूनिफाइड है, और वो सेम एक्ट को कर रहा है जब वो आ, कब कर रहा है, जब सेम इन्वायरमेंटल कंडीशन हो रही है। यानी कि इंसान एक सर्टेन इन्वायरमेंटल कंडीशन के अंदर एक सिमिलर वे में एक्ट करेगा irrespective of the contact with each other. <clears throat> Maybe that point is mentioned here, देखो ये लिखा हुआ है। Therefore he concluded the history of culture and civilization was witness of parallel और इंडिपेंडेंट, uh, वो इंडिपेंडेंट कल्चरल इंस्टीट्यूशन के थ्रू प्रोग्रेस करती इवॉल्व हो रही है। Similar environmental, the point I just mentioned, similar environmental condition compelled prehistoric man to act in a similar way. एक तरीके से करने का एक्ट करते हैं, वो चाहे डोमेस्टिकेशन हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, या फिर किसी और चीज़ को अगर कर रहे हैं, वो सेम वे में करेंगे irrespective of their cultural contact with each other. For example, दुनिया भर में आप देखते हो जो कम्युनिटीज हैं, जो सोसाइटीज हैं, तीन स्टेजेस से गुजरी हैं, stone age, bronze age, iron age. Europe में जाते हो आप, आप अफ्रीका में जाते हो, मिडिल ईस्ट में आते हो, या फिर एशिया, साउथ एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में आते हो, इन्हीं स्टेजेस से जुड़ती हुई दिखली हैं, बिना उस समय ऐसा कोई कॉन्टेक्ट नहीं था उसके बाद भी। तो ये क्यों ये बता रहे हैं, इन सबकी वजह इन्होंने बताई हुई है अपनी सेकंड बुक के अंदर 65 में जो पब्लिश हुई, क्या है, PUM और the psychic unity of man, which was actually the concept of whom a German ethnologist called Adolf Bastian. So this was all about his second book, और सेकंड बुक में इनका जो कंट्रीब्यूशन थे। Coming to this his third book, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, called as the classic of anthropology, trademark है और सबसे ज्यादा सेलिब्रेटेड वर्क है eb tylor का। For those who are interested in anthropology, even apart from the UPSC syllabus or UPSC optional, they can refer this book or they can read this book. For those who are preparing just for the UPSC optional or for uh, any other examination, uh, state PCS, they are opting uh, anthropology as a subject. For those, it's not recommended to re, uh, recommended to read these books. वो आपका टाइम फालतू में बहुत खर्च करेगी, उसकी बातों को हम समराइज करके यहाँ पे डील करते हैं, तो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। पर किसी को इंटरेस्ट है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट तो वो देख सकता है, क्योंकि बहुत ही सेलिब्रेटेड वर्क है, एंथ्रोपोलॉजी के एक क्लासिक के तौर पे इसको एड्रेस किया जाता है। Third book Primitive Culture, which was published in the year 1871। इस बुक में तीन अलग अलग स्टैंड पे इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया हुआ है। सबसे पहला इसमें थ्योरी ऑफ एनिमिज्म इन्होंने दी हुई है। दूसरा इन्होंने scientific definition of culture for the first time, culture की एक वैज्ञानिक परिभाषा इन्होंने सबसे पहली बार आपको देखने को जो मिलती है वो tylor की इस बुक में आपको देखने को मिलती है। इससे पहले एक तरीके से लेमन टर्म में या फिर सोशियोलॉजिकल टर्म में डिफाइन किया जाता था, ये साइंटिफिक वे में इन्होंने डिफाइन किया कल्चर को। नेक्स्ट आप देखते हो यहाँ पे सर्वाइवल का जो था पूरा का पूरा डॉक्ट्रिन, उसको इन्होंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। वहां पे एज अ टूल यूज कर रहे थे, कोट कर रहे थे, एग्जाम्पल दे रहे थे, यहाँ पे पूरी डॉक्ट्रिन को इन्होंने अपनी थर्ड बुक प्रिमिटिव कल्चर के अंदर में एक्सप्लेन किया हुआ है। कल्चर का डेफिनेशन वाला, साइंटिफिक डेफिनेशन वाला जो पॉइंट है उसको आप देख सकते हो इन्होंने किस तरीके से किया। Culture is that complex whole which includes knowledge, belief, morals, law, custom and any other capabilities and habits acquired by man as a member of society. ये आपको देखने को मिल रही है, इनकी डेफिनेशन थी। इसमें भी कुछ दो टर्म्स है जो बहुत ही ज़्यादा हाईलाइटेड है, यूजफुल है। अगर आप कभी डेफिनेशन लिखने जाओ तो इन टर्म्स को जरूर स्ट्रेस करना, हाईलाइट करके कहना। पहला टर्म क्या है, कॉम्प्लेक्स होल। कल्चर कई सारी चीज़ों से, एलिमेंट से मिल करके बना हुआ है और सारी चीज़ irrespective of their proportional, proportion और क्वांटिटी, मटेरियल इमेटीरियल, वो सारी चीज़ों को इंक्लूड करता है। एक होल है जिसके अंदर वो सारी चीज़ें आ रही हैं।
दूसरा क्या है, अक्वायर्ड। तो ये सोशल एक्वायर्ड एक्विजिशन की बात करते हैं या सोशल लर्निंग की बात करते हैं। आप छोटे होते हो, आप ऑफकोर्स आपका बर्थ होता है तो बायोलॉजिकल हेरिडिटी तो है, जीन्स तो आप लेके आए हो, है ना, पर सोशल बिहेवियर जो है, बात करने की जो काबिलियत है, और भी कई सारी ऐसी प्रोसेसेस होती हैं, लैंग्वेज हो गई, कल्चर हो गया, कोई रिचुअल आप परफॉर्म करते हो, कोई रिलीजियस एक्टिविटी आप परफॉर्म करते हो, ऑफकोर्स ये तो आपकी जीन्स में नहीं आया, ये आप इनहेरिट नहीं किए हो, क्या किए हो, इसको अक्वायर किए हो। तो ये स्ट्रेस करते हैं कि against the paradigm of biological inheritance, these traits, these cultural elements are socially acquired. तो ये दोनों इंपॉर्टेंट टर्म आपको देखने को मिल जाते हैं इनकी इस डेफिनेशन में, साइंटिफिक डेफिनेशन में। दूसरी जो बात आती है ये इनकी है टाइलर रिलीजन के ऊपर क्या कहते हैं। तो रिलीजन के ऊपर इनका मानना है कि religion across the world has developed from a very primitive stage that was called animism. Now anima, animism is developed from a word called anima which translates into soul. Anima का मतलब सोल होता है। तो इनका मानना था कि जो अक्रॉस द ग्लोब सारे सोसाइटीज में सबसे पहले लोगों का जो बिलीफ है वो सोल या फिर स्पिरिट के अराउंड था, आत्माओं के अराउंड था, उससे वो पहली स्टेज थी रिलीजन के इवोल्यूशन में। बाद में अलग-अलग तरीके से ये इवॉल्व की और जो प्रेजेंट टाइम में आप देखते हो मोनोथीज्म, जिसको एक ईशवाद कहते हो, है ना, सिंगल गॉड को, सिंगल गॉड की एंटिटी को आप वो करते हो, चाहे अब्राहमिक ट्रेडिशन में जाओ या फिर आप आ, किसी भी दूसरे ट्रेडिशन में जानते हो, तो वहाँ पे एक गॉड को आ, वो कर रहे हैं, वर्शिप कर रहे हैं, तो वो आपको देखने को मिलता है मोनोथिज्म के अंदर में, जो कहाँ से आए, एनिमिज्म से आगे बढ़ के, एनिमिज्म, पॉलीथिज्म, then monoism. <clears throat> इन्होंने स्टेजेस बताई, ये इन्होंने बताया एनिमिज्म से फाइनली मोनोथिज्म पे आया है। तो एनिमिज्म का डेवलपमेंट कैसे हुआ, इन्होंने इस, इस अलग अलग सेवन टू नाइन स्टेजेस के अंदर में इन्होंने पूरा फिनोमेना को एक्सप्लेन किया है। इसके अंदर में क्या कहते हैं, सबसे पहली जो स्टेज है वहां पे आपको देखने को मिल रहा है ये कह रहा है जो प्रिमिटिव मैन था, है ना, वो देखता था कि इंसान के अंदर कोई ऐसी चीज है जिसको उन्होंने सोल माना बाद में, या फिर स्पिरिट या फिर आत्मा माना, कोई ऐसी चीज है जो जब तक इंसान की बॉडी में प्रेजेंट है तब तक वो इंसान जिंदा है, सांस ले रहा है, खेल रहा है, हंस रहा है, कूद रहा है, अलग अलग एक्टिविटीज को परफॉर्म कर रहा है, पर जैसे ही वो चीज बाहर जाती है उसकी बॉडी से, इंसान की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। तो उसने उस चीज को वो मान लिया कि ये सोल है या फिर ये लाइफ की ड्राइविंग फोर्स है, ये जो स्पिरिट है, जो आत्मा है, यही लाइफ को चला रही है, इसके जाते ही लाइफ का दी एंड हो जा रहा है। इस चीज के पीछे कोई रेशनल नहीं था, कोई साइंटिफिक नॉलेज या साइंटिफिक टेम्परामेंट नहीं था, इसीलिए जो टाइलर है उन्होंने प्रिमिटिव मैन की इस बात को या फिर इस थ्योरी को क्या कहा, इस से, सेवेज फिलोसफर। प्रिमिटिव मैन ऐसी बात सोच रहा था, इसीलिए टाइलर ने उनको सेवेज फिलोसफर कह दिया। सेवेज क्यों? क्योंकि बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हो कि नॉन रेशनलिस्टिक, नॉन साइंटिफिक। और फिलोसफर क्यों? क्योंकि फिलोसफी की बात कर रहा है कि भाई कोई ऐसी चीज है, कोई आत्मा है जो जब तक है तब तक हम जिंदा है, जो गई तो हम मर जाते हैं। तो फिलोसफी की बात कर रहा है पर बहुत ही क्रूड टर्म में, बिना किसी साइंटिफिक टेम्परामेंट के, इसीलिए he called the primitive man as savage philosopher. ये आंसर में आप जरूर मेंशन करना, हाईलाइट करके, जब भी आप या तो इवोल्यूशन स्कीम को या फिर टाइलर की स्टेजेस को बता रहे हो या टाइलर के कंट्रीब्यूशन को बता रहे हो या फिर प्रिमिटिव कल्चर बुक को डिस्कस कर रहे हो, तो this is important point. Second stage जो आती है उन्होंने देखा कि <clears throat> ये जो आत्माएं हैं, इंसान जो मर रहा है उनके रिलेटिव्स हैं, उनका बच्चा हो सकता है, उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, उनके फ्रेंड्स हो सकते हैं, नेबर्स हो सकते हैं, वो जब मर रहे हैं उस मरने के बाद भी उनके ड्रीम में आ रहे हैं। तो बड़ी इनको वो इंक्विजिटिव हुए कि ये भाई कैसे हो रहा है, ये तो इंसान मर गया था, अब ये रात में मेरे सपने में कैसे आया। तो इन्होंने मानना शुरू कर दिया कि दो तरह की है जो स्पिरिट्स में मानना शुरू किए थे। तो अब इन्होंने कहा कि ये जो स्पिरिट्स है वो सिर्फ एक स्पिरिट नहीं है, ये स्पिरिट दो तरह की है। एक है आपकी बॉडी स्पिरिट और दूसरी जो आपकी है, यहाँ देखिए आप, एक रही आपकी बॉडी स्पिरिट और दूसरी घोस्ट या फिर जिसको आप फ्री स्पिरिट या फ्री सोल कहते हो। बॉडी स्पिरिट जो आपकी बॉडी में है तब तक आप जिंदा हो, और मरने के बाद जो ड्रीम में आ रही है वो क्या है, घोस्ट या फिर फ्री सोल या फिर फ्री स्पिरिट है। ये सेकेंड स्टेज था, यानी ये मल्टीपल यानी कि दो तरीके से एक डुअल नेचर, यहाँ पे dualism, dual nature of spirit या फिर सोल आपको देखने को मिलता है कि दो तरह की सोल पे विश्वास करने लगते हैं। थर्ड स्टेज आता है तो यहाँ पे क्या होता है, extension of belief on the spirit. Spirit में तो मान रहे हैं लेकिन वो अभी तक सिर्फ इंसान की आत्मा को इवॉल्व इंक्लूड कर रही थी। अब क्या हुआ, इनके सपनों में इन्होंने पेड़ों को भी देखने लगे, नदियों को देखने लगे, झरनों को देखने लगे, पहाड़ को देख रहे हैं, और भी कई सारे नेचुरल जो फिनोमेना है, वेल्स हैं, इन सब चीज़ को देखने लगे। तो इनका मानना हो गया कि जो नेचुरल एलिमेंट है वो भी उन सब के अंदर भी कोई एक स्पिरिट है, जो कोई गाइडिंग या फिर ड्राइविंग फोर्स है। तो इनका जो बिलीफ है वो एक्सटेंड हो गया, स्पिरिट का belief on the natural elements also, plants हो, एनिमल्स हो, वेल्स हो, सीज हो, किसी भी चीज़ को, ये सब भी थर्ड स्टेज पे आ गया। Moving to the next step, ये क्या एक तरीके से इन्होंने बात कही कि नेक्स्ट स्टेज ऑफ इवोल्यूशन क्या रहा होगा जो आपकी देखने को मिल रही है under the third stage only. यहाँ पे भी फोर्थ स्टेज इन्होंने नहीं आई, थर्ड के अंदर ही ये कहते हैं कि फ्यू सब स्टेजेस थी जिसके अंदर इन्होंने अलग अलग कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन किया। ये कहते हैं कि <clears throat> जो जनरल बिलीव था इंसान का सोल के अराउंड, उसको ये मानते थे कि जो सोल है इंसान की आफ्टर द डेथ वो क्या करती है, इंसान के आसपास रोम करती है। जो उसके लिविंग एक तरीके से फ्रेंड्स हो सकते हैं, फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, नेबर्स हो सकते हैं, उनके आसपास ही वो रोम करती रहती है, कहीं जाती नहीं है जो स्पिरिट है। और वो कभी कभी अपने प्रीवियस होम को, है ना, फॉर्मर उसका जो होम है उसको भी कभी कभी विजिट करने आती है, देखने आती है कि मेरे जो भी किन्स थे, जो भी उसके रिश्तेदार थे, वो क्या कर रहे हैं, कैसे हैं, वो देखने आती है। पहला इन्होंने ये बात कही। यहाँ पे tylor क्या करते हैं नेक्स्ट इसी थर्ड स्टेज के अंदर में क्या बात बताते हैं, ये कहते हैं कि दो कॉन्सेप्ट मैं देता हूँ, यहाँ पे स्पेलिंग गलत है कॉन्सेप्ट की, कॉन्सेप्ट मैं देता हूँ, एक है मेटमसाइकोसिस, ठीक है, और दूसरा आपको मेटमसाइकोसिस सबसे पहले क्या है, ये कॉन्सेप्ट है ट्रांसमाइग्रेशन का, कि स्पिरिट आपकी जो है वो कहीं एंड नहीं हो रही है, वो एक एनर्जी फॉर्म की, तो जो साइंटिफिक वे में हम बात करते हैं कि एनर्जी है जो कभी डिस्ट्रॉय नहीं होती, डिस्ट्रक्ट नहीं होती है, वैसे ही कोई चीज़ कह रहे हैं मेटमसाइकोसिस का फिनोमेना बता रहे हैं कि स्पिरिट कहीं जा नहीं रही है, वो वापस से एक तरीके से पुनर्अवतरित होती है, या फिर वो वापस से आपको देखने को मिलता है कि आने को उसका ट्रांसमाइग्रेशन होता है और वो दूसरे की बॉडी को पजेस कर सकती है।
पोजेशन का आपने फिनोमेना सुना होगा, किसी बॉडी को कंट्रोल कर लेना, तो बॉडी रोम कर रही है स्पिरिट, और वो जब कोई सूटेबल ऐसी वेसल या फिर बॉडी देखती है तो उसको पजेस कर सकती है। तो ये इन्होंने देखा मेटमसाइकोसिस के फिनोमेना के अंदर। दूसरा जो फिनोमेना ये बताते हैं वो क्या है, कॉन्सेप्ट ऑफ स्पेशल रेसिडेंस, कि स्पिरिट रह कहाँ रही है, जब वो रोम नहीं कर रही है तो रह कहाँ रही है, किसी न किसी जगह पे रहेगी। तो उन्होंने कहा कि स्पेशल रेसिडेंस है जहाँ पे स्पिरिट स्टे करती हैं या फिर रुकती हैं। वो जो प्लेसेस हैं वो आप मॉडर्न टर्म में अगर चाहो तो हेल और हेवन का जो कॉन्सेप्ट है उसके साथ रिलेट करके देख सकते हो कि स्पिरिट कहाँ रह रही होंगी, एक अनदर वर्ल्ड है, कोई दूसरी दुनिया है वहां पे रह रही होंगी, जो कि आप प्रेजेंट सेंस में हेवन या हेल के साथ आप रिलेट करके देख सकते हो उस बात को। नेक्स्ट ये दो बात और कहते हैं, दो थ्योरीज देते हैं इसी के अंदर, थर्ड स्टेज के अंदर जो चीजें इन्होंने देखी समझी उससे डिराइव करके दो थ्योरीज या दो कॉन्सेप्ट और दे रहे हैं। सबसे पहला है इनका कंटिन्यूएंस थ्योरी। सेम बात यहाँ पे क्या थी कि आत्मा मर नहीं रही है, वो रोम करती रह रही है, ठीक है, और कोई मिल रहा है तो उसको पजेस कर सकती है। सेम चीज यहाँ पे भी है कि जो सोल है वो इनडिस्ट्रक्टिबल है, अनश्वर जिसको आप कहते हो हिंदी में, तो वो कहीं भी कंटिन्यू जा नहीं रही है, कंटिन्यूड फॉर्म में रह, रहेगी हमेशा के लिए। जो आप देखते हो भगवत गीता में भी आपका है ना, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्तापो न शोषयति मारुतः, ये आपको श्लोक देखने को मिल जाता है। तो वो सेम बात कह रहा होता है कि कोई जो आत्मा है वो इनडिस्ट्रक्टिबल है, वो कंटिन्यूड फॉर्म में चलती रहती है। tylor भी सेम वही बात को कह रहे हैं अलग सेंस में, वो कह रहे हैं कि कहीं जाएगी नहीं, पुनर्जन्म हो जाएगा, है ना, एक फॉर्म से निकली अब वो दूसरे बॉडी फॉर्म के थ्रू वापस से आपकी आएगी, पुनर्जन्म का जो आपको देखने को फिनोमेना मिलता है। तो उसके साथ उन्होंने वो थ्योरी बताई। दूसरी जो थी उन्होंने रेट्रीब्यूशन, जो बदला वाली चीज होती है, रेट्रीब्यूशन आप कह सकते हो, इंतकाम जिसको कह सकते हो, या फिर आप कह सकते हो पनिशमेंट जिसको बोलते हैं, रेट्रीब्यूशन, वो वाली चीज आपको देखने को मिलती है। उसका भी कॉन्सेप्ट देते हैं कि बेस्ड ऑन द कर्मा, वो कर्मा की डॉक्ट्रिन को समझा नहीं रहे लेकिन वो कह रहे हैं कि based upon the deeds of a person, ये जो आपकी सोल होगी ये कयामत या फिर जजमेंट डे, ये सारी चीजें बात करते हो, इसको प्रलय कहते हो, वो इससे गुजरेगी। तो रेट्रीब्यूशन का भी फिनोमेना आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। थर्ड स्टेज के सब पॉइंट जब कवर होते हैं तो फोर्थ नेक्स्ट स्टेज बताते हैं। फोर्थ स्टेज में क्या कहते हैं कि जो स्पिरिट्स हमने अलग अलग बताई हैं, नेचर की स्पिरिट उन्होंने बता दी, ह्यूमन की स्पिरिट बता दी, घोस्ट स्पिरिट है, फ्री स्पिरिट है, आपकी बॉडी स्पिरिट्स है, प्लांट्स अलग अलग एनिमल्स है, उसके साथ भी नेचर के एलिमेंट्स के साथ भी जोड़ दिया। अब ये कैटेगरी वाइज या फिर नेचर वाइज दो पार्ट्स में बटी हुई है। जो पहली है वो बेनेवलेंट है, बेनेवलेंट यानी हिंदी में बोलते हो आप दयालु स्पिरिट्स हैं, है ना, जो बाय नेचर अच्छी हैं, जो आपको हार्म नहीं करेंगी। दूसरी जो स्पिरिट्स टाइप होती है वो मैनिवलेंट होती है। मैलिवलेंट यानी कि जो दयालु नहीं है, क्रूर जिसको आप हिंदी में बोलते हो, या फिर वो आपको हार्म कर सकती है, उस तरह की स्पिरिट्स हैं। फिफ्थ और नेक्स्ट स्टेज पे क्या बताते हैं कि कॉन्सेप्ट स्पिरिट पोजेशन का और डिमोनिक्स का एसोसिएट होता है। अकॉर्डिंग टू हिम इस फिफ्थ स्टेज पे आते आते इंसान ने क्या था, या फिर जो प्रिमिटिव मैन था उसने डिमोनिक शैतान की जो बात होती है, या फिर आप देखते हो पोजेशन की बात होती है, किसी के ऊपर कोई आत्मा आ गई है ना, वो सारी चीज़ें और एक तरीके से एग्जॉर्सिज्म, आप देखते हो बाहर की मूवीज होती है वेस्टर्न मूवीज, जैसे आप हिंदू कल्चर में देखते हो नाइनटीन ट्वेंटी एक भूत वाली कोई मूवी आई थी, उसमें आप देखते हो हनुमान चालीसा बोलता है तो घोस्ट जो है बाहर निकल जाता है। सेम आप बाहर के कल्चर में देखते हो तो इस फिनोमेना को क्या बोलते हैं, एक्सॉर्सिज्म बोलते हैं। तो एक्सॉर्सिज्म का फिनोमेना, डिमोनिक्स का ये सारी चीजें थी वो फिफ्थ स्टेज तक आने लगती है इन द क्रूड फॉर्म। आज के सेंस में जैसे आप जानते हो वैसे नहीं, एक अलग फॉर्म में, लेकिन वो उसका एग्जिस्टेंस आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट स्टेज जो आपकी है सिक्स स्टेज पे क्या कहते हैं कि फैटिज्म, एक तरीके से अंधभक्ति है जो इनएंटीमेट चीज़ों पे, जो आपकी मटेरियल चीज़ों पे है वो इंसान की आने लगती है। जैसे ताबीज़ का आप बात कर सकते हो, है ना, उसमें कोई एक तरीके से पावर नहीं, लेकिन इंसान मान रहा है किसी चीज़ से एसोसिएट करके उसको रख रहा है कि उसके अंदर कोई पावर होगी, सुपरनैचुरल एंटिटी के तौर पे उसको वर्शिप करने लगता है, अंधभक्ति जिसको आप कह सकते हो। दूसरी चीज़ है, इसी चीज़ से निकल के आपकी जो मॉडर्न फॉर्म ऑफ आइडल्ट्री है अकॉर्डिंग टू tylor, वो इसी स्टेज से फाइनली डेवलप हुई थी। आइडल्ट्री यानी कि मूर्ति पूजन जिसको आप कहते हो, किसी भी डीटी की, किसी भी गॉड की या फिर किसी भी फोर्स जिसको आप वर्शिप कर रहे हो उसको एज अ मूर्ति के फॉर्म में बना के आप उसकी वर्शिप कर रहे हो, तो वो यहाँ पे सिक्स स्टेज पे आ गई। फाइनल जो आपके दो स्टेजेस देखने को मिलते हैं, seventh and eighth. Seventh stage में पॉलीथिज्म का आपके एक तरीके से ग्रोथ होता है। पॉलीथिज्म का ग्रोथ किस तरीके से हो रहा है, पॉलीथिज्म पहले है क्या, polytheism is a belief in the multiple gods, अलग अलग डिटीज अलग अलग गॉड में जो आपका बिलीफ है उसको पॉलीथिज्म कहते हैं। हिंदी में इसको बहु ईशवाद बोला जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस पॉइंट पे क्या होता है, man started drawing analogy between human nature behaviour, और इसने सोचा कि हर नेचुरल फिनोमेना जो हो रहा है, बारिश हो रही है या फिर आप देख रहे हो हवाएं चल रही हैं, सबके पीछे भी कोई स्पिरिट है, कोई एक तरीके से सुपरवाइजिंग डीटी है जो इसको कंट्रोल कर रहा है, और वो अलग अलग है। पानी को या रेनफॉल को कोई अलग कर रहा है, हवाओं को जो विंड्स चल रही है उसको कोई अलग कर रहा है, वोल्केनिक एरप्शंस हो रहे हैं उसको कोई और कर रहा है, फॉरेस्ट के अंदर में कोई और एंटिटी कोई और डीटी होगी। तो मल्टीपल स्पेशलाइजेशन करने लगे ये स्पिरिट्स का। उस चीज से किस कंक्लूजन पे आए कि पॉलीथिज्म यहाँ पे इनको देखने को मिलने लगी कि हर चीज का एक अलग आप देख सकते हो प्रिसाइडिंग डीटी होगा, प्रिसाइडिंग स्पिरिट होगी, उसको यहाँ मानने लगे। तो इससे क्या आया, पॉलीथिज्म आया। पॉलीथिज्म का लास्ट स्टेज पे आप देखते हो फाइनल उसका प्रोडक्ट क्या होता है, स्टेज एट पे आप फाइनली जो प्रेजेंट फॉर्म में हम जिसकी बात करते हैं वो है आपका मोनोथिज्म, एक ईशवाद, यानी single entity, single most powerful being, single supernatural power या सिंगल गॉड को आप यहाँ पे वर्शिप कर रहे होते हो। तो ये हो गई अलग अलग स्टेजेस जिसके थ्रू इन्होंने एक्सप्लेन किया। इसको जर्नलाइज करके आप लिखते हो शॉर्ट में, तो सबसे पहला आपका एनिमिज्म आ जाता है, after animism you move to the polytheism और फाइनली आप मोनोथिज्म पे आते हो। यहाँ पे स्पिरिट की वर्शिप हो रही है, सोल्स की वर्शिप हो रही है। यहाँ आते आते मल्टीपल फोर्सेज, मल्टीपल डिटीज की वर्शिप होने लगी, मल्टीपल गॉड्स की, और यहाँ पे जब आप आ रहे हो तो सिंगल गॉड या सिंगल सुपरनैचुरल पावरफुल बीइंग की uh, यहाँ पे वर्शिप आपको देखने को मिल रही है। तो these were the stages of evolution of religion according to E B Tylor. इसके बाद हम लास्ट स्टेप पे आ जाते हैं, जो हमने अपने आंसर में भी कहा था कि क्रिटिसिज्म और कंक्लूजन होता है। तो क्रिटिसिज्म इनके वर्क का भी था, जैसे हर एक वर्क में कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है, तो इनके वर्क में भी कई सारे ऐसे लैक्यूने थे, कई सारे ऐसे गैप्स थे जिनको फुलफिल किया जा सकता था। सबसे पहला क्या होता है, जो सबसे मेन था कि ये जो इवोल्यूशनरी स्कूल के अर्लियर थिंकर्स थे, खासकर क्लासिकल इवोल्यूशनिस्ट सीई हम लिख रहे हैं, जिसके अंदर में आपके tylor भी आ जाते हैं, जिसके अंदर में आपके मॉर्गन भी आ जाते हैं, मैकलेनन आ जाते हैं, मेन आ जाते हैं, सारे लोग इसी के अंदर में आ रहे हैं, ठीक है, बेस्टियन वगैरह सारे लोग। इनकी क्या दिक्कत थी, ये खुद जाके फील्ड पे डाटा नहीं कलेक्ट कर रहे थे। ये डाटा कलेक्ट करने के लिए अलग अलग मिशनरीज को, कोई आप देखते हो ट्रैवलर्स होते हैं वो जाते हैं, या फिर कोई कॉलोनियल किसी पर्पज से बाहर फॉर ट्रेडिंग या किसी भी पर्पज से जा रहा है, तो इसको एज अ पेपर पे अलग अलग क्वेश्चन भर के दे देते थे, जिसको आप शेड्यूल बोलते हो या फिर क्वेश्चनायर बोल सकते हो। ये कहते थे कि वहां पे जाके उनसे वो क्वेश्चन को पूछो और फिर इन्फॉर्मेशन मेरे पास लेके आओ, based upon that collected information मैं अपनी थ्योरीज दूंगा। तो इनका वर्क जो है वो किसी और के क्वेश्चन पूछने के तरीके, उसने ऑनेस्टली क्वेश्चन पूछा हो ना पूछा हो किसी को नहीं पता। हो सकता है उसने खुद के मन से ही सारे आंसर अलग अलग लिख दिए हो, कौन जाए एक एक जगह पे अलग अलग इंडिविजुअल्स अलग अलग कम्युनिटीज में क्वेश्चन पूछने, उससे बढ़िया है खुद ही लिख दो, कौन देखने जा रहा है, कौन पता करने जा रहा है। तो उसकी जो वैलिडिटी है, उसकी सूटेबिलिटी है कलेक्टेड डाटा की, कलेक्टेड इन्फॉर्मेशन की, वो हंड्रेड परसेंट नहीं थी। इसीलिए ये सबसे बड़ा आपके प्रॉब्लम आ जाता है कि they were relying on the secondary data, they were not relying on the primary data. यहाँ पे ये पॉइंट लिखा है, हमने लास्ट में लिखा है, लेकिन ये सबसे मेन क्रिटिसिज्म है। इसी से जुड़ा एक और है कि सेकेंडरी डाटा क्यों कलेक्ट, सेकेंडरी डाटा क्यों इन्होंने लिया, क्योंकि ये आर्म चेयर्ड एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं। आर्म चेयर्ड एंथ्रोपोलॉजिस्ट मतलब ये कुर्सियों पर बैठे रहते थे। मोगैम्बो की आपने मूवी देखी है ना, कौन सी, मिस्टर इंडिया है, वो बैठा रहता है कुर्सी पे, सारे हुक्म देता है सबको। तो ये वैसे ही बैठे रहते थे, अपने काम ही किसी और से बोलना, इसलिए उनको बोला था कि आर्म चेयर्ड एंथ्रोपोलॉजिस्ट है, फील्ड वर्क ये नहीं कर रहे हैं। तो ये मेन दिक्कत थी सबसे। दूसरी दिक्कत देख रहे हो आप कि ये पूरी दुनिया के अलग अलग जो सोसाइटीज हैं उनके बीच में एक सिंगल फिनोमेना को जनरलाइज कर रहे हैं, एक ही बात को सबके ऊपर एप्लीकेबल कर रहे हैं बिना किसी आप कह सकते हो एक्सेप्शंस के। एक्सेप्शंस ये नहीं वहां पे इंक्लूड कर रहे हैं। और किसके थ्रू, साइकिक यूनिटी के थ्रू। और साइकिक यूनिटी का भी इन्होंने कोई इस तरीके का एकदम सॉलिड है ना, उस तरीके का आ, बिना किसी प्रॉब्लम के, बिना किसी डिबेट के ऐसा कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जिसको सब लोग मान सकें। दूसरी प्रॉब्लम क्या थी कि हर बात जो ये बोल रहे हैं, सर्वाइवल की हो या कोई भी इनकी इवोल्यूशनरी स्कीम हो कि एनिमिज्म, पॉलीथिज्म, मोनोथिज्म आया, उसका एविडेंस तो दो भाई, आप कैसे बता रहे हो, किस बेस पे, क्या वो आर्कियोलॉजिकल रिकॉर्ड कह रहे हैं, क्या वो पेलेंटोलॉजिकल रिकॉर्ड कह रहे हैं, किस बेसिस पे आप वो कर रहे हो। ये बिना किसी एविडेंस की कोई बात कही जाती है तो एब्स्ट्रैक्ट जनरलाइजेशन हो गया ना, आप थ्योरीज बना रहे हो, हवा में ख्याली पुलाव बना के आप बोल रहे हो। तो सेकंड जो प्रॉब्लम हो गई, क्रिटिसिज्म हो गया, वो इनका ये हो गया कि एविडेंसेस नहीं सपोर्ट करने के लिए, अपनी जो बातें थी उसको सपोर्ट करने के लिए एविडेंसेस नहीं पेश थे वहां पे। नेक्स्ट चीज क्या है कि नॉन साइंटिफिक कंपैरेटिव अप्रोच है, साइंस इसमें नहीं लग रही थी। जो आपने देखा, एक कल्चर के ऊपर क्वेश्चन भेजे एक इंसान से, दूसरे कल्चर के ऊपर क्वेश्चन भेजे दूसरे इंसान से, उन दोनों को इन्होंने कंपेयर करके देख लिया और फाइनली उसका डाटा प्रेजेंट कर दिया। तो कंपैरेटिव स्टडी थी, साइंटिफिक अप्रोचेस को नहीं इंक्लूड कर रही थी। तो ये सारे इनके हो गए मेजर क्रिटिसिज्म, मेजर पॉइंट या फिर weakness in the schema of Tylor's theory of evolution या फिर यूनिलीनियर इवोल्यूशन।
तो ये रही आज की बात, E B Tylor the father of modern anthropology या फादर ऑफ एथनोलॉजी, जिनकी हम बात की है आज के पूरे लेक्चर में, उनके कंट्रीब्यूशन, उनके वर्क्स को डिस्कस किए। नेक्स्ट लेक्चर में will back with some other anthropologist, some other theory और some other school of thought. Till then, thank you and have a nice day.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।